नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PIXEL and MOTION channel पर। आज हम बात करेंगे फोटोशॉप के बारे में। फोटोशॉप दुनिया का सबसे एडवांस फोटो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है। फोटोशॉप को photographer, web designer, graphic designers के द्वारा दुनिया में सबसे ज़्यादा काम में लिया जाता है। तो क्या आप भी इस सॉफ्टवेयर को यूज करना सीखना चाहेंगे? अगर हाँ, तो इस चैनल पर हम फोटोशॉप लर्निंग की एक सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हम फोटोशॉप के बारे में सभी एस्पेक्ट व डायमेंशन से डिटेल वाइज डिस्कस करेंगे। हम फोटोशॉप की बिल्कुल बेसिक से मोस्ट एडवांस फीचर के बारे में आपको बताएंगे। हम इस सीरीज में फोटोशॉप के लेटेस्ट वर्जन यानी फोटोशॉप CC 2019 को काम में लेंगे, ताकि फोटोशॉप की नई से नई फीचर के बारे में भी आपको जानकारी हो। अगर आप फोटोशॉप का कोई पुराना वर्जन जैसे 7.0 से लेकर CS6 के बीच में कोई भी वर्जन काम में ले रहे हैं या आपने कभी फोटोशॉप पे काम नहीं किया है, तो भी आप सीरीज से फोटोशॉप के बारे में सब कुछ सीख सकते हैं। पुराने वर्जन और लेटेस्ट वर्जन में 80 से 90% तक तो टूल्स व फीचर सेम ही होते हैं, बस थोड़ा इंटरफेस का ही फर्क पड़ता है। अगर आपको फिर भी फोटोशॉप के किसी भी वर्जन के किसी भी टूल या फंक्शन को समझने में दिक्कत आ रही है तो आप इसके बारे में कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। हम आपकी पूरी पूरी सहायता करने की कोशिश करेंगे। अगर आप इस सीरीज में शुरू से आखिर तक बने रहते हैं तो यकीन मानिए फोटोशॉप के किसी भी फंक्शन या फीचर के बारे में आपको कोई चैलेंज नहीं कर पाएगा। इस सीरीज को हम 4 सब सीरीज में डिवाइड करेंगे। पहली बेसिक सीरीज रहेगी, दूसरी एडवांस सीरीज रहेगी और तीसरी ब्यूटी रिटच सीरीज रहेगी, जो कि वेडिंग फोटोग्राफर्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रहेगी। और इसके बाद हम मास्टर सीरीज शुरू करेंगे। तो अगर आप वास्तव में फोटोशॉप सीखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, और जैसे ही हम अगला चैप्टर अपलोड करें तो आपको इसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं बेसिक सीरीज का पहला चैप्टर। तो स्टार्ट बटन पर क्लिक करें और अडोब फोटोशॉप पर क्लिक करें। जैसे ही हम फोटोशॉप ओपन करते हैं तो फोटोशॉप की ये welcome screen सामने आती है।
इस स्क्रीन पर आपको आपकी पिछली खोली हुई 20 फाइलें बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे दिखाई देती हैं, जिन्हें आप यहाँ से स्क्रॉल करके देख सकते हैं। आप किसी भी फाइल को अगर खोलना चाहें तो क्लिक कीजिए, वो फाइल फोटोशॉप में खुल जाएगी। इन फाइलों को आप अपनी सुविधा के अनुसार नाम से, लास्ट ओपन के हिसाब से, साइज के हिसाब से या फिर काइंड के हिसाब से सॉर्ट कर सकते हैं। जैसे काइंड के हिसाब से सॉर्ट करने पर सबसे पहले हमें टिप फाइल दिखाई दे रही है, ये दूसरी फाइल PNG है, ये तीसरी वाली फोटोशॉप PSD file है, चौथी JPG है, इस प्रकार से आगे भी है। नाम से सेलेक्ट करने पर हमें अल्फाबेटिक फाइलें दिखाई दे रही है, जैसे WVT, ये डिसेंडिंग ऑर्डर है। आप असेंडिंग ऑर्डर में भी कर सकते हैं। यहाँ से डिसेंडिंग और असेंडिंग ऑर्डर यहाँ पे क्लिक करके आप सेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप फाइल का फिल्टर भी कर सकते हैं। जैसे मुझे सिर्फ PSD file देखनी है, बाकी और फाइलें नहीं देखनी, तो आप .psd type कीजिए तो लिस्ट में जो भी PSD file है वो सामने रहेगी, बाकी आपको दिखाई नहीं देगी। जैसे PNG file मैंने सेलेक्ट की तो सिर्फ PNG file ही आपके सामने रहेगी, बाकी नहीं रहेगी। आप इस लिस्ट को टाइल व्यू के बजाय लिस्ट व्यू भी कर सकते हैं। यहाँ से लिस्ट व्यू में करने के बाद आप नाम से सॉर्ट कर सकते हैं, लास्ट ओपन से सॉर्ट कर सकते हैं, साइज के हिसाब से सॉर्ट कर सकते हैं या काइंड के हिसाब से भी सॉर्ट कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट ये फाइलों की संख्या 20 है। अगर आप चाहें तो इसे आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके लिए आपको एडिट मेन्यू में जाके प्रेफरेंस पे क्लिक करना है और प्रेफरेंस में आपको जनरल पे क्लिक करना है, जिसे आप कंप्यूटर के शॉर्टकट Ctrl K से भी खोल सकते हैं। प्रेफरेंस विंडो खुलने के बाद में आपको फाइल हैंडलिंग पे क्लिक करना है और जो ये लास्ट ऑप्शन है रिसेंट फाइल लिस्ट कंटेंट्स 20, इसे आप 30 कर सकते हैं, 40 कर सकते हैं, अधिकतम आप 100 फाइल्स तक कर सकते हैं। और इसके बाद में आप ओके पे क्लिक कीजिए तो उतनी ही फाइलें आपको यहाँ पे दिखाई देगी। बाएं साइड में आपके सामने क्रिएट न्यू और ओपन ये दो बटन है। क्रिएट न्यू पर क्लिक करने से आपके सामने नया डॉक्यूमेंट बनाने के लिए ये विंडो आ जाती है। इसमें पहले से ही कुछ प्रीसेट साइज दी हुई है, जिन पर क्लिक करके आप क्रिएट बटन दबाएंगे तो उस साइज की डॉक्यूमेंट बन जाएगा। जैसे फोटो से संबंधित साइज यहाँ पे है, वेब से संबंधित यहाँ पे है, मोबाइल से संबंधित यहाँ पे है। इस प्रकार इसमें प्रीसेट साइजें दी हुई है। अगर आप खुद अपने डॉक्यूमेंट को कोई साइज देना चाहते हैं तो पहले यहाँ पे आप अपने डॉक्यूमेंट का नाम टाइप कीजिए, फिर आप यहाँ पे उसकी विड्थ और हाइट सेट कीजिए।
सेट करने के लिए आप मेजरमेंट पिक्सल में ले सकते हैं, इंच में ले सकते हैं, सेंटीमीटर में, जो भी आपको चाहिए वो ले सकते हैं। जैसे मैं इंच सेट करता हूं और यहाँ पे 12 और 8 इंच का एक साइज देता हूं। इसके बाद ओरिएंटेशन आप वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल जो भी चाहिए ले सकते हैं। रेजोल्यूशन अभी हम 300 पिक्सल पर इंच कर देते हैं, बाद में हम डिटेल से जानेंगे पिक्सल पर इंच क्या काम आता है। बैकग्राउंड कंटेंट में आप व्हाइट कलर रख सकते हैं, ब्लैक कलर रख सकते हैं, ट्रांसपेरेंट कलर रख सकते हैं। फोटोशॉप के पुराने वर्जन में सिर्फ व्हाइट, ब्लैक और ट्रांसपेरेंट ऑप्शन ही था। अभी नए वर्जन में बैकग्राउंड कलर और कस्टम, ये दो नए ऑप्शन ऐड किए गए हैं। ये सब सेट करने के बाद आप क्रिएट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपकी दी हुई साइज का डॉक्यूमेंट बन जाता है। अभी के लिए हम इस डॉक्यूमेंट को बंद करते हैं। जैसे ही हम डॉक्यूमेंट को बंद करेंगे तो हमें फिर से ये welcome screen पे ले आएगा। यहाँ पे दूसरा बटन है ओपन का। ओपन बटन पे क्लिक करने पर आप अपने कंप्यूटर के हार्ड ड्राइव के किसी भी फोल्डर से कोई भी फोटो फोटोशॉप में खोल सकते हैं। कोई भी फोटो खोलने के लिए आप उस फोटो पर क्लिक कीजिए और ओपन बटन दबाएं तो वो फोटो फोटोशॉप में खुल जाएगी। अभी के लिए हम इस फोटो को बंद करते हैं। जैसे ही हम बंद करते हैं फिर से हमें ये welcome screen पे ही ले जाता है। फोटोशॉप के पुराने वर्जन्स में जो लोग काम कर रहे हैं जैसे 7, CS3, CS4, CS5, तो उनके लिए ये welcome screen नया है और ये उन्हें हो सकता है अच्छा ना लगे, तो आप चाहे तो इसे बंद भी कर सकते हैं। इसके लिए आप एडिट में प्रेफरेंस में जनरल पे जाइए और डिसेबल the home screen यहाँ पे क्लिक करके ओके कीजिए। ओके करने के बाद आप अपना फोटोशॉप बंद कर दीजिए और अब जैसे ही आप अपना फोटोशॉप वापस खोलेंगे तो welcome screen की बजाय आपको ये सीधे फोटोशॉप की मेन विंडो में ही ले आएगा। इस प्रकार आप इसे बंद कर सकते हैं। अगर आप इसे फिर से चालू करना चाहें तो प्रेफरेंस, जनरल और डिसेबल the home screen पे अनचेक करके ओके दबाइए तो फिर से आपके सामने वही welcome screen आने लगेगी। अब हम बात करते हैं फोटोशॉप के वर्क स्पेस के बारे में। सबसे ऊपर जो जिसमें ये फाइल, एडिट, इमेज ये है, इसको मेन्यू बार बोलते हैं। इसमें फाइल से संबंधित मेन्यू है, एडिट से संबंधित, इमेज से संबंधित, इस प्रकार कई प्रकार की मेन्यू है। राइट साइड में आपके सामने मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज करने का बटन है। मेन्यू बार के ठीक नीचे ये ऑप्शन बार है। ये ऑप्शन बार Tool sensitive है, जैसे हम किसी टूल को सेलेक्ट करते हैं तो उसके हिसाब से ये ऑप्शन बार बदलता जाता है। जैसे मैंने मार्की टूल को सेलेक्ट कर रखा है तो मार्की टूल से संबंधित ऑप्शन इसमें दिखाई देंगे। जैसे मैं हैंड टूल को सेलेक्ट करता हूं तो हैंड टूल से संबंधित ऑप्शन इसमें दिखाई देंगे। इस प्रकार जिस टूल को भी आप सेलेक्ट करोगे उससे संबंधित ऑप्शन इसमें दिखाई देंगे। लेफ्ट साइड में आपके सामने ये जो एरिया दिखाई दे रहा है ये टूल बॉक्स है। इसमें काफ़ी प्रकार के टूल्स है। आप कोई भी फोटो पे काम करेंगे तो वो टूल्स की सहायता से ही काम करेंगे। जैसे ही आप किसी टूल के ऊपर अपना माउस का कर्सर लेके जाते हैं तो फोटोशॉप उस टूल का नाम और कीबोर्ड शॉर्टकट दिखाता है। जैसे ये लॉसो टूल है तो इसके लिए L keyboard shortcut है। दाएं साइड में आपके सामने ये दो कॉलम्स दिखाई दे रहे हैं। इन कॉलम्स में पैनल बने हुए हैं, जैसे ये कलर पैनल, ये लाइब्रेरीज पैनल और ये लेयर पैनल। इन पैनल में भी अलग अलग टैब बनी हुई है। जैसे लाइब्रेरीज पैनल में एडजस्टमेंट टैब है, कलर पैनल में स्वॉच टैब है, लेयर पैनल में भी ये टैब्स बनी हुई है। बाय डिफॉल्ट फोटोशॉप का ये जो वर्क स्पेस है ये इसेंशियल पे सेट रहता है, जिसे आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के लिए आप इस आइकन पे क्लिक कीजिए और इसेंशियल पे जो अभी सेट है इसे 3D पे क्लिक कीजिए तो ये 3D के हिसाब से आपकी पैनल सेट हो जाती है। ग्राफिक एंड वेब पे क्लिक करेंगे तो इस हिसाब से इस प्रकार ये अलग अलग वर्क स्पेस बनी हुई हैं, इन पे आप क्लिक करके चेंज कर सकते हैं। अगर आपका कोई वर्क स्पेस मान लो जैसे ये स्वैचेस मैंने क्लिक करके ड्रैग करके बाहर निकाला और इसे बंद कर दिया, तो ये जो आपका चेंज हो गया। आप इसे फिर से पहले की तरह ही करने के लिए, जैसे ये पेंटिंग वर्क स्पेस है तो पेंटिंग वर्क स्पेस के लिए यहाँ पे आएगा रीसेट पेंटिंग। तो जैसे ही आप रीसेट बटन पे दबाएंगे तो जो पेंटिंग वर्क स्पेस में जो सेटिंग्स थी वो उसी हिसाब से हो जाएंगी। तो आप इनमें से कोई भी वर्क स्पेस सेट कर सकते हैं। अगर ये डिफ़ॉल्ट या जो प्रीसेट वर्क स्पेस है आपको पसंद नहीं है तो आप अपने हिसाब से भी वर्क स्पेस बना सकते हैं। तो इसके लिए हम पहले इन सभी पैनल्स को हटा देते हैं। इसके लिए हम जैसे ये पैनल है एडजस्टमेंट, इसको यहाँ पे क्लिक करके ड्रैग करके निकालेंगे और यहाँ से क्लोज बटन पे क्लिक करेंगे तो ये बंद हो जाएगा। और ये कलर पैनल है, इसको भी हम क्लिक करके बाहर निकालते हैं और ये बंद कर देते हैं। तो इस हिसाब से आप जो भी पैनल आपको नहीं चाहिए उसे आप क्लिक करके ड्रैग करके बाहर निकालिए और बंद कर दीजिए। अब आपको जो भी पैनल चाहिए वो पैनल सेट करने के लिए आप विंडो मेन्यू में जाइए और ये जो 3D से लेके टूल प्रीसेट्स तक ये सभी पैनलों की लिस्ट है। आपको जो भी पैनल चाहिए वो पैनल यहाँ से आप खोल सकते हैं। जैसे कलर पैनल चाहिए मेरे को तो मैंने कलर पे क्लिक किया तो ये कलर पैनल आपके सामने आ गई। इसके अलावा मेरे को नेविगेटर पैनल चाहिए इस प्रकार मैंने ये दो पैनल ले लिए। अब इन पैनल को अब इस कॉलम में सेट करने के लिए आप इसे क्लिक करके ड्रैग करते हुए इस कॉलम में लाएंगे और कॉलम के ऊपरी हिस्से की तरफ लेके जाएंगे। तो जैसे ही आपको ये जो नीली लाइन दिखाई देगी, इस नीली लाइन को दिखाई देने के बाद में आपको इस पैनल को छोड़ देना है। जैसे ही आप छोड़ेंगे ये पैनल इस कॉलम में फिट हो जाएगी। जैसे ये कलर पैनल ऊपर हो गई और ये लेयर पैनल नीचे हो गई। इसी प्रकार आप इस नेविगेटर पैनल को सेलेक्ट करके ड्रैग करते हुए लेयर और कलर पैनल के बीच में लाएंगे। तो बीच में लाएंगे तो ये जो नीली लाइन दिखाई देगी तो यहाँ पे आप छोड़ दीजिए, तो ये जो कलर और लेयर के बीच में नेविगेटर पैनल सेट हो गया। इसी प्रकार मान लो अब ये जो पैनल्स है और भी पैनल आपको चाहिए, तो जैसे लाइब्रेरीज पैनल मैंने खोली तो यहाँ पे आ गया लाइब्रेरीज पैनल। अब इस लाइब्रेरीज पैनल को मैं चाहता हूँ कि ये जो नेविगेटर पैनल है इसी की टैब में जोड़ूं। टैब जैसे आप देख रहे हैं लेयर के अंदर चैनल और पाथ, ये दो टैब है। तो इसके लिए आप इस लाइब्रेरी पैनल को सेलेक्ट कीजिए और नेविगेटर पैनल पे लेके आइए। नेविगेटर पैनल के चारों तरफ नीली लाइन आपको दिखाई दे तो आप इसे छोड़ दीजिए, तो ये इसकी टैब बन जाएगी। नोटिस करने वाली बात यह है कि जैसे अपन एक नई पैनल लेते हैं, जैसे मैंने ब्रश पैनल ली, तो इस पैनल को हम ड्रैग करते हुए इस पैनल के कॉलम में लेके जाते हैं, तो जब दो पैनल्स के बीच में नीली लाइन, सिंगल नीली लाइन दिखाई देती है, तब हम इसे ड्रॉप करते हैं तो ये पूरा एक पैनल ही सेट होता है। और अगर हम किसी पैनल पे लेके जाते हैं और उस पैनल के चारों तरफ नीली लाइन दिखाई देती है, तब हम अगर उसे छोड़ते हैं तो ये उस पैनल की टैब बन जाता है। तो इस प्रकार हमने जाना कैसे अपने हिसाब से जो पैनल हमको चाहिए वो रख सकते हैं, जो नहीं चाहिए वो नहीं रखेंगे। अब ये जो दूसरा कॉलम आपको दिखाई दे रहा है इसमें पैनल्स के सिर्फ आइकन दिखाई दे रहे हैं, जैसे ये हिस्ट्री, ये एक्शन, ये पैनल्स के सिर्फ आइकन ही है। तो इन्हें आप देखना चाहते हैं किसी भी पैनल पे सिर्फ क्लिक कीजिए तो वो पैनल आपके सामने खुल जाएगा। तो उस पैनल को वापस बंद करने के लिए आप ये जो ऊपर डबल एरो का निशान है, इस निशान पे क्लिक करेंगे तो ये वापस इसी में चला जाएगा। तो इस प्रकार ये जो दूसरा कॉलम है इसमें सिर्फ आइकन्स ही है। तो आइकन्स पे क्लिक कीजिए, पैनल खुलेगा और यहाँ से आप बंद कर सकते हैं। इसमें भी आप पहले वाले कॉलम की तरह ही पैनल्स जोड़ सकते हैं या हटा सकते हैं या अप डाउन कर सकते हैं। जैसे मैं इस प्रॉपर्टीज पैनल को क्लिक करके खोलूंगा और यहाँ से जब ये दिखाई दे रहा है तो इससे ऊपर से सेलेक्ट करके ड्रैग करते हुए बाहर निकाल लूंगा और बाहर निकालने के बाद आपको क्लोज बटन दिखाई देगा, यहाँ से आप इसे बंद कर सकते हैं।
जिस प्रकार हमने पहले वाले कॉलम में अपनी पैनल्स को सेट किया था, उसी प्रकार से इस पैनल में भी आप कोई भी पैनल सेट कर सकते हैं। जैसे प्रॉपर्टीज, ये पैनल मैंने खोली और इस पैनल को सेलेक्ट करके इन दो पैनल्स के बीच में लाता हूं तो यहाँ पे एक नीले कलर का बॉक्स दिखाई देता है, तो यहाँ पे मैं इसे छोड़ देता हूँ तो ये पैनल यहाँ पे सेट हो जाती है। इसी प्रकार आप कोई भी पैनल इसमें ला सकते हैं और छोड़ सकते हैं। अगर आप पैनल्स का और भी कॉलम बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आप कोई भी एक पैनल खोलिए, जैसे कैरेक्टर स्टाइल्स, ये मैंने पैनल खोली, इस पैनल को मैं सेलेक्ट करता हूं और इसे ड्रैग करते हुए इस दूसरे कॉलम पे लेके जाता हूं। तो दूसरे कॉलम पे ले जाने पर लेफ्ट साइड में ये नीली लाइन दिखाई देगी, तो नीली लाइन दिखाई देने पर मैं अगर इसे छोड़ता हूं तो यहाँ पे एक और कॉलम बन जाता है और जैसे ये कॉलम बन गया, इस कॉलम में आप और भी पैनल्स सेट कर सकते हैं। इस प्रकार आप कितने भी पैनल अपने कॉलम्स में सेट कर सकते हैं। कॉलम्स की चौड़ाई भी आप सेट कर सकते हैं। जैसे ये दो कॉलम है तो इनके बीच में जैसे ही मैं माउस कर्सर लेके जाता हूं तो ये डबल हेडेड एरो में बदल जाता है और मैं इसे बाएं साइड में ड्रैग करता हूं तो इस प्रकार आप इसे छोटा भी कर सकते हैं। मान लो ये कॉलम बन गया तो ये कॉलम आपको नहीं चाहिए, आप ड्रैग करके बाहर निकालिए और बाहर निकालने पे आपको क्लोज बटन दिखाई देगा तो आप इसे क्लोज कर सकते हैं। अब मान लो ये वर्क स्पेस आपको ठीक लग रहा है अपने काम के लिए, तो आप इस वर्क स्पेस को सेव भी कर सकते हैं। इसके लिए आप विंडो में जाइए, वर्क स्पेस में जाइए और न्यू वर्क स्पेस पे क्लिक कीजिए। न्यू वर्क स्पेस पे क्लिक करने पर आपको अपने वर्क स्पेस का नाम देना है। जैसे इसे मैंने नाम दिया my work और सेव पे क्लिक करेंगे तो ये एक नया वर्क स्पेस बन जाएगा। अब आप इस वर्क स्पेस को विंडो में जाके वर्क स्पेस पे जाके my work पे सेलेक्ट करेंगे तो ये वर्क स्पेस आ जाएगा। अब my work से वापस किसी दूसरे वर्क स्पेस पे जाने के लिए आप दूसरा वर्क स्पेस सेलेक्ट कीजिए और अगर आप फिर से वापस अपना my work space चाहते हैं तो my work पे क्लिक कीजिए तो आपको जो आपने सेट किया था वो वर्क स्पेस मिल जाएगा। इस प्रकार आप अपनी जरूरत के हिसाब से अपना वर्क स्पेस सेट कर सकते हैं। अब ये जो बीच का एरिया दिखाई दे रहा है जिसमें अपनी इमेज खुली हुई है, ये वर्क एरिया है। हम जो भी डॉक्यूमेंट खोलेंगे वो इसी एरिया में रहेगा और इसी में हमको अपना काम करना है। इस डॉक्यूमेंट की एक टैब बनी हुई है, तो जैसे ही हम कोई और डॉक्यूमेंट खोलते हैं तो उसकी एक अलग से नई टैब बन जाती है। तो इस प्रकार आप इस वर्क एरिया में कितने भी डॉक्यूमेंट खोलोगे उनकी उतनी ही टैब बन जाएगी और आप उनमें से किसी को भी सेलेक्ट करके उस पर काम कर सकते हैं। नीचे जो ये आपको एक पतली लाइन दिखाई दे रही है, इसे आप स्टेटस बार कह सकते हैं। इसमें आपके डॉक्यूमेंट का स्टेटस दिखाई देता है। जैसे ये डॉक्यूमेंट साइज दिखाई दे रही है 51.3 मेगाबाइट और ये 16.6% इसका जूम साइज दिखाई दे रहा है। जूम साइज आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, जैसे 16.7% जूम।
जैसे ही आप दूसरे डॉक्यूमेंट पे जाते हैं तो ये दूसरे डॉक्यूमेंट का स्टेटस बताता है, जैसे ये 16.67% जूम लेवल है और 59 MB इसकी साइज दिखा रहा है।